हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग, जय हिंद। आप सभी का स्वागत है Mobile Pathshala के YouTube चैनल पे। chsl के सेशन में हम आज फिर से कंटिन्यू करेंगे HCF LCM। आप सभी लोग एक बार फटाफट से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। जितने लोग अभी तक चैनल से नहीं जुड़े हैं उन लोगों को भी चैनल से जोड़ लीजिए, क्योंकि जोड़ेंगे तो ही उनका फायदा होगा। ट्रिकी सोल्यूशन के माध्यम से हर एक सवालों का हम सटीक उत्तर मात्र 10 से 15 सेकंड के अंदर लाने का प्रयास करेंगे बातचीत के साथ। फटाफट से आप सभी लोग लाइक और शेयर कर दीजिए। मैं एक बार फिर से कहना चाहता हूं, क्यों? क्योंकि हमेशा से आपका लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना हमारे लिए एक बूस्टर का काम करता है। जैसे एक फर्टिलाइजर होता है जो खेत में फसल को बूस्ट कर देता है, वैसे ही आपके लाइक से सब्सक्राइब हमें बूस्टर का काम देते हैं, हमें बूस्टर जैसा फील कराते हैं। तो फटाफट से एक बार सभी लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। आते हैं अपने मोटिवेशन कोड की तरफ। मोटिवेशन कोड से स्टार्ट करेंगे। जो अपनी जिंदगी में कुछ पाना चाहते हैं वो समंदर में भी पत्थरों के पुल बना लेते हैं। मेरे दोस्तों, अगर आपको आपके दिमाग में है कि मुझे उड़ती चिड़िया पकड़नी है, तो मेरे दोस्त फिर कैसे पकड़नी है उसको, वो आपके दिमाग में कहीं ना कहीं से वो आइडियाज आते जाएंगे। सोचो, अगर आदमी ने ये सोचा होता कि मुझे सिर्फ कच्चा ही मांस खाना है, तो वो आग का आविष्कार कर कैसे पाता? उसने सोचा होगा ना कि आ, हम हमें एक बार भुना हुआ मांस खा के देखते हैं, फिर हम देखेंगे कि भाई वो कैसा लगता है। तो आदमी की सोच ही आविष्कार बनाती है, आदमी की सोच ही रास्ता यानी कि I mean route prepare करती है। पता ही समझ में। स्टार्ट करते हैं फटाफट से। आज के पहले सवाल के साथ, बहुत ज्यादा वक्त जाया नहीं करेंगे, फटाफट से स्टार्ट करते हैं। सवाल यह है कि यार ग्यारह का न्यूनतम अपवर्त ज्ञात कीजिए। अपवर्त का मेरे दोस्त मतलब ही होता है कि वह नंबर जो ग्यारह से कंप्लीटली डिवाइड हो, divided by eleven completely, divided divided by this one completely, यानी ग्यारह से कंप्लीटली डिवाइड हो, ग्यारह से कंप्लीटली जिससे डिवाइड हो। अब कह रहा है बट मेरे दोस्त आठ बारह सोलह से भाग देने पर तीन शेष बचे, आठ बारह सोलह से भाग देने पर तीन शेष बचे। तो मेरे दोस्त सबसे पहले ऐसे सवालों में हम क्या करेंगे, कराया है मैंने पिछले सेशन में इस वाले का, हम एलसीएम लेंगे। तो भैया एलसीएम आएगा अड़तालीस के, एलसीएम आएगा अड़तालीस के, सोलह तीन अड़तालीस, आठ छक्के अड़तालीस, बारह चौके अड़तालीस, एलसीएम हो गया एट के। <coughs> अगर आप एलसीएम भी लेना समझना चाहते हैं तो ऐसे देखो, बड़ा वाले नंबर को मैंने उठा लिया तो आठ इसमें आ गया, बाकी चार इसमें आ गया तो बचा तीन, ठीक है। तो जो बचा तीन था उसको मैंने इसमें गुणा कर लिया, तो सोलह तीन अड़तालीस, इस हिसाब से मेरा ये एलसीएम आ गया, ठीक है। अब कह रहा है कि भाई तीन शेष बचे, तो मेरे दोस्त अब प्लस का तीन अगर इसमें ऐड कर लूं तो इन सभी से भाग देने पर इन सभी से भाग देने पे तीन शेष बचेगा। <coughs> लेकिन सवाल ये भी कह रहा है कि 11 से ये कंप्लीटली डिवाइड हो, तो मेरे दोस्तों ये वाला नंबर 11 से कंप्लीटली डिवाइड हो। अगर सोचो मैंने 48 और 3 51 मैंने कर दिया और 51 को मैं 11 से डिवाइड करने लगूंगा तो क्या 11 से डिवाइड होगा? नहीं होगा ना, बिल्कुल नहीं होगा। और नहीं होगा दोस्त तो मैं कहूंगा कि इसके साथ गुणा के कर लो, यानी कुछ इसमें से गुणा कर लो, कुछ इसमें गुणा कर लो, इसके बाद 3 रखो, तब देखो कि 11 से डिवाइड होता है कि नहीं होता है। डन है भाई, क्लियर है इतनी बात। चलो अब मेरे दोस्तों हम ये देखेंगे कि 11 चौके 44 हुआ, यहाँ प्लस का 4 हमारे पास क्या बन रहा है, प्लस का 4 मेरे दोस्त हमारे पास बन रहा है ये रिमाइंडर, ठीक है। अब हम ये बोलेंगे कि भाई के की वैल्यू मैं क्या रखूं, इस के की वैल्यू मैं क्या रखूं, सिंपल सी बात है के की वैल्यू मैं रख दूं तो 4 दूना 8 और प्लस का 3, तो मेरे दोस्त 8 3 कितना हुआ 11। अब 11 को 11 से डिवाइड करेंगे तो कंप्लीटली डिवाइड हो जाएगा, यानी कि के की वैल्यू मैं 2 रख सकता हूं, तो अड़तालीस दूना होता है छियानवे, नाइनटी सिक्स और प्लस का 3, तो छियानवे प्लस 3 का मतलब 99। ये आपके सवाल का कंप्लीट उत्तर हो गया, ठीक है। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। अगला सवाल देखो ये है, कह रहा है कि 3500 में कौन सी न्यूनतम संख्या जोड़ी जाए ताकि वह 42, 49, 56, 63 से पूर्णतः विभाज्य हो जाए, पूर्णतः मेरे दोस्तों विभाज्य हो जाए, ठीक है, ठीक है, वेरी गुड। आपसे कह रहा है कि 3500 में कितनी जोड़ी जाए, तो पहले एक काम करो, इनका ले लो एलसीएम। एलसीएम लेने के लिए हमें पता है कि हम लेंगे पहले यहां से 9, तो 9 जैसे उठाया आपको पता है कि 9 7 63, यहां 7 बचा, ठीक है, और 7 अगर और उठा लिया तो मेरे दोस्त सात बटे छप्पन बचा, ठीक है, यहां से भी 7 चला गया, सात सते उनचास, सात एक और लिख लो, सात छक्के बयालीस, यहां 6 बचा था, 3 इसमें आ गया था, 2 और बचा है, तो ये हो गया कुल मिला के, ठीक है। अब देखो भाई सात नौ हो गया तिरसठ के गुणा चौदह, तो चौदह तिया बयालीस के दो हो गया, और चौदह छक्के चौरासी, चौरासी और दो कितना होता है भाई छियासी, ये हो गया। अब एक काम देखो जरा, इसमें मैं कितने का गुणा करूं कि ये पैंतीस सौ के आसपास पहुंच जाए, तो चार का करूं भैया, चार दूना आठ, चार छक्का चौबीस है ना, और चार बटे बत्तीस, बत्तीस दो चौंतीस, यही होगा है ना। तो चार का गुणा करने के बाद भी ये नंबर इतना नहीं आ रहा, तो अब पांच का गुणा कर लो, पांच दूना दस के जीरो कैरी हो गया एक, पांच छक्का तीस और एक इकतीस के हो गया एक कैरी हो गया तीन, पांच बटे चालीस, चालीस और एक, चालीस और तीन तिरालीस, तो एग्जैक्ट इतना आ रहा है। यानी पैंतीस सौ में मैं कितने का गुणा करूं कि मेरे दोस्त ये हो जाए तिरालीस दस, मतलब कितना जोड़ दूं, तो आप बताओ पांच यहां कुल मिला के आठ सौ दस और जोड़ दो, तो आठ सौ दस अगर हम जोड़ेंगे तो हमारा ये सही उत्तर होगा, ठीक है। नेक्स्ट पे देखते हैं अगला, वह न्यूनतम संख्या ज्ञात कीजिए जिसमें बहत्तर, अस्सी, अट्ठासी से भाग देने पर बावन, साठ और अड़सठ बचे। भाई किससे भाग देते हैं बहत्तर, अस्सी, अट्ठासी। इससे भाग देने पर भाई साहब क्या बचना चाहिए? बावन, अड़सठ और सॉरी बावन, साठ और अड़सठ। हम ये देखेंगे कि इसका डिफरेंस क्या है। तो भाई डिफरेंस आप देखोगे तो पाओगे कि बीस बीस का डिफरेंस आ रहा है, बीस बीस का डिफरेंस आ रहा है। डिफरेंस हमें पता चल गया। अब इसका ले लो एलसीएम, फटाक से एलसीएम ले लो। तो एलसीएम लोगे तो भैया आप जानते हो बहत्तर अगर मैंने लिया तो नौ और आठ दोनों ले लिया, तो आठ यहां से गया बचा दस, दस को यहां उठा के कर लो, और दस जैसे उठाया आपको पता है कि आठ तो यहां से गया ही था इसमें, है ना भाई, तो ग्यारह और बचा था तो ग्यारह को भी लिख लो, और जो डिफरेंस है उसी को घटा लो, ठीक है। तो दो हुआ, सात दो नौ हुआ और ये हो गया सेवन, ठीक है, माइनस का ट्वेंटी, बीस घटाओगे तो सेवन नाइन जीरो जीरो, ये आपके सवाल का उत्तर हो गया, ठीक है, ये आपके सवाल का आंसर है। नेक्स्ट पे चलते हैं, अगला सवाल देखो, चार अंकों की बस संख्या, बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जो तीन दो तीन चार पांच छह सात से भाग देने पर प्रत्येक दशा में एक शेष बचता है। प्रत्येक दशा में एक शेष बचता है। भाई प्रत्येक दशा में एक शेष बचने का क्या मतलब है? चार अंकों की वो संख्या है। चलो भाई आगे, तो यहां से मैं सेवन को उठा लूं, क्योंकि सेवन को उठाया तो यहां पे कोई कॉमन नहीं है। छह को उठाऊंगा तो तीन और दो, साथ साथ इसमें से भी दो कॉमन चला जाएगा, तो पांच दूना दस और ले लो क्योंकि यही बचा वो मेरे पास, सात छक्के बयालीस। ये चीजें आपसे कह रहा है कि चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या का करनी है, ठीक है। तो आप इसमें कितने का गुणा करो कि चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या आ जाए। तो अगर दस से करता तो भी काम नहीं बनता, बीस से करूं तो बीस से भी काम बन जाएगा मेरे ख्याल से। बीस से करो तो जीरो हो गया, जीरो हो गया, दो दो ना चार, दो चौके आठ, चौरासी सौ। इक्कीस का करो, इक्कीस से कुछ हो रहा है क्या? तो जीरो हो गया, इक्कीस दूना बयालीस के दो हो गया, इक्कीस चौका चौरासी हो गया, चौरासी और चार कितना अट्ठासी के। इक्कीस से और ज्यादा करो, पच्चीस से कर दो, देखो पच्चीस से अगर करोगे तो पच्चीस, पच्चीस दूना पचास, पांच हो गया, और पच्चीस चौका सौ, तो ये ज्यादा हो गया, ठीक है। तेईस करो, <coughs> जीरो हुआ, तेईस दूना छियालीस के छह कैरी हो गया चार, तेईस दूना छियालीस, छियालीस दूना कितना होता है भाई बानवे, बानवे और चार कितना हुआ छियानवे, ठीक है भाई। तो ये आपके सवाल का उत्तर हो जाएगा। और तीन इसमें जोड़ दो क्योंकि तीन हमें ये तीन शेषफल आएगा तो तीन इसमें जोड़ दो, तो ये आपके सवाल का उत्तर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, वह बड़ी से बड़ी संभव लंबाई का मान ज्ञात कीजिए जिससे सात तीन पैंसठ सेंटीमीटर व बारह मीटर इतने सेंटीमीटर लंबाई को पूर्णतः मापा जा सके। सीधी सीधी बात हमें इन सबका एचसीएफ निकालना है। सात मीटर को हम लिख सकते हैं सात सौ सेंटीमीटर, तीन सौ सेंटीमीटर, पचासी सेंटीमीटर। अच्छा ये अलग अलग है, देखो तीन मीटर पचासी सेंटीमीटर तो तीन सौ पचासी, और बारह मीटर पंचानवे सेंटीमीटर तो बारह सौ पंचानवे सेंटीमीटर, ठीक है भाई, ये चीज है। आप देखो जरा, क्या ये पंद्रह से कट रहा है? पहली बात तो ये देखो ऑप्शन से देख लो, क्या ये पच्चीस से कट रहा है? तो पच्चीस से ये कट रहा है, पच्चीस से ये नहीं कट रहा है, ठीक है, तो पच्चीस हमारे सवाल का उत्तर नहीं होगा। पांच हर जगह क्या नौ से कट रहा है? देखो ये नौ से नहीं कट रहा, तो नौ से नहीं कट रहा तो ये भी मेरा एचसीएफ नहीं होगा। सात से कट रहा है, पांच से कट रहा है, भाई सात पांच से दोनों कट रहे हैं, तीन से नहीं कट रहा, तो ये आपके सवाल का उत्तर, मतलब ये तीन से कट रहा है, ये तीन से नहीं कट रहा, इसलिए ये एचसीएफ नहीं होगा, तो ये वाला आपका एचसीएफ होगा, ठीक है। आराम से बहुत प्यार से निकाल लिया हमने। पंद्रह सेंटीमीटर, पंद्रह मीटर और बारह सेंटीमीटर लंबा, पंद्रह सौ सत्रह और नौ सौ दो इतना सेंटीमीटर चौड़ा। कह रहा कितनी वर्गाकार टाइल लगानी पड़ेगी, कितनी वर्गाकार टाइल लगानी पड़ेगी। तो पहले तो ये देखो कि इसका एचसीएफ क्या होगा। तो एचसीएफ निकालने के लिए हम क्या करें भाई, इन दोनों का क्या कर लें, डिफरेंस ले लें। तो ये आ गया फाइव, ठीक है, ये आ गया वन, ठीक, और ये आ गया सिक्स। तो पांच इसमें से निकाल लो। पांच क्यों निकालना, क्योंकि पांच तो इनका एचसीएफ हो ही, होगा ही नहीं। तो पांच अगर निकालेंगे तो पांच एक कम पांच हुआ और पांच दूना दस हुआ, पांच तीन पंद्रह, एक सौ तेईस, यहाँ पांच हुआ। क्या ये तीन से कट रहा है? तीन से भी नहीं कट रहा, देखो यहाँ ये तीन से नहीं कट रहा, तो तीन भी इससे निकाल लो बाहर। तो तीन बाहर निकालो, तीन चौके बारह, तीन एक कम तीन, है ना। तो अब ये तो सही निकला हमारे पास इकतालीस। इकतालीस क्या है, इनका एचसीएफ है। तो इकतालीस से इसको काटोगे, इकतालीस से देखो हमें सिंपल सी बात करनी है भाई कि अगर हमें वर्गाकार टाइल चाहिए तो पहले तो इसका क्षेत्रफल निकालना पड़ेगा, पंद्रह सौ सत्रह गुणे नौ सौ दो बटा इकतालीस गुणा इकतालीस, क्योंकि हमारे पास टाइल ही इतनी लंबाई की आएगी, वर्गाकार टाइल की लंबाई इतनी ही होगी, ठीक है। आप इकतालीस से काटोगे तो आएगा तीन बार जाएगा, तीन हो गया और चार तीन बारह, एक सौ तेईस, ठीक है। एक सौ तेईस घटाया, इकतीस, एक सौ तेईस घटाया तो आया सात, यहाँ बचा था, तीस हुआ और इक्कीस यानी अट्ठाईस, ठीक है। अब सात बार ही जाएगा सिर्फ, तो तीन और सात, ठीक है। या इकतालीस काटो, इकतालीस दूना चौरासी गुणा, है ना, और सिर्फ दो बार जाएगा, ठीक है। तो ग्यारह से डिवाइड होने वाला वो नंबर हमें छांटना है, तो ग्यारह बटे अट्ठासी ये तो होगा नहीं, ये वाला होगा, काम खत्म, ठीक है।
ठीक है जी। अब नेक्स्ट, वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे सतहत्तर, एक सौ सैंतालीस और दो सौ बावन में भाग देने पर प्रत्येक दशा में समान शेष बचे। ठीक है, समान शेष बचने का मतलब यह है कि आप सतहत्तर, एक सौ सैंतालीस और दो सौ बावन, इन सभी का आप क्या ले लो, एचसीएफ ले लो खटाक से। तो एचसीएफ क्या आएगा, आपको क्या आता दिख रहा है, एक तो सेवन दिख रहा है एचसीएफ है जी, या आप इनका डिफरेंस लो, डिफरेंस ही आपका उत्तर हो जाएगा, जहां जीरो हो गया और यहाँ सत्तर हो गया। तो सत्तर का आप जानते हो कि फैक्टर क्या निकलेगा, पैंतीस ही निकलेगा, बाकी और तो कुछ निकलेगा ही नहीं। नेक्स्ट कह रहा है कि तीन विभिन्न चौराहे पर ट्रैफिक लाइट्स अड़तालीस सेकंड बाद बदलती हैं, आठ बजकर बीस मिनट पर एक साथ बदलते तो पुनः कितने बजे एक साथ बदलेंगे। ठीक है, ये चीज है। तो एक तो अड़तालीस सेकंड, एक तो बहत्तर सेकंड और एक तो एक सौ साठ सेकंड। आठ बीस पे बदलते एक बार, तो आप इसका एलसीएम लेंगे तो एलसीएम पहली बात तो बहत्तर ले लो, तो नौ और आठ यहाँ तो कट गए, आठ छक्के अड़तालीस, छः हो गया। आप जानते हो कि तीन यहाँ से भी कट गए, इसमें आ गया, सिर्फ दो बचा तो दो को ले लो। ठीक है, अब यहाँ पे देखो आठ नहीं जाएगा ना, चार से जाएगा, चार दूना आठ, चार सत्ते अट्ठाईस, और तीन और ले लो, ये इनका एलसीएम हो गया। तो तीन दूना छह दूना बारह के दो कैरी हो गया, एक छह सत्ते बयालीस और एक तिरालीस, इतने सेकंड बाद होगा। अब इतने सेकंड को हम क्या करेंगे, मिनट में चेंज करेंगे। मिनट में चेंज करेंगे तो बारह तीन छत्तीस, बारह बारह तीन छत्तीस, तो छत्तीस करोगे तो तीन सौ साठ सेकंड इसमें तो तीन मिनट के हो गए, तो बीस तीन तेईस मिनट होगा। अरे साठ से होगा ना तो तेईस नहीं सत्ताईस मिनट होगा, तो आठ बज के सत्ताईस मिनट बारह सेकंड, ये आपके सवाल का उत्तर होगा। बाकी चीजें जाने की जरूरत नहीं है। कह रहा है कि दो संख्याओं का मसा लस क्रमशः ये है, यदि पहली संख्या में दो से भाग दिया जाता है तो भागफल चौवालीस प्राप्त होता है, दूसरी संख्या क्या होगी, तो चौवालीस है, दो सौ चौसठ है। तो ये तो आसान है, ये एक इजी सवाल है। दूसरी संख्या पूछ रहा है क्या होगी, तो हमें जो भी मिलेगा भाई ग्यारह का मल्टीपल मिलेगा, तो ग्यारह का मल्टीपल एक ही दिख रहा है, बाकी कुछ नहीं दिख रहा, खत्म है सवाल। दो संख्याओं का गुणनफल कितना ये है, मस उसका ये है, तो संख्या याद करो भाई। संख्या है हमें इक्कीस साठ है, आप जानते हैं कि बारह गुणे बारह से आप भाग दे देंगे तो बारह इक्कम बारह, बारह अट्ठे छियानवे, बारह से भाग दिया तो आया पंद्रह, पंद्रह का मतलब तीन गुणा पाँच, ये तो हुआ तीन गुणा पाँच, तो बारह तिया छत्तीस और बारह पंजे साठ, ठीक है, छत्तीस साठ।
ये अगला सवाल है, कह रहा है कि दो संख्याओं का योग ये है भाई 528 और उनका मसा ये है। ध्यान से समझिएगा, कह रहा है इस तरह की कितनी संख्याएं बनाई जा सकती हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट सवाल है क्योंकि ये तो आपके एग्जाम में पूछा ही जाएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये लिख लो आज ही, क्योंकि ऐसे सवाल बहुत पूछे जाते हैं जिसमें बहुत बच्चा तुक्केबाजी करके आता है और एग्जामिनर चाहता भी है कि तुक्केबाजी करके आओ तो ताकि तुम्हारे गलत हो आंसर्स। सवाल ऐसे है कि मैं बार बार वही कॉन्सेप्ट आपको रिमाइंड कराता हूं कि अगर मैं संख्याओं का योग बोलूंगा तो मेरे दोस्त ये x, h, x, y ये संख्याओं का योग होता है और ये दिया हुआ है 528 के, तो h की वैल्यू 33 है तो x प्लस y की वैल्यू हमें क्या मिलेगी, तो आप जानते हैं अपॉन 33। 11 से काटो ग्यारह तिया तैंतीस, ग्यारह से काटो ग्यारह चौके चवालीस, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, तीन से काटोगे सोलह तिया अड़तालीस। तो भाई साहब x प्लस y की जो वैल्यू मेरे पास आई वो आई कितना, 16। अब x और y की हमें ऐसी वैल्यू तलाशनी है जिनमें कुछ भी कॉमन ना हो और उनको जोड़ने पे 16 आ जाए। बात आई समझ में? तो समझिएगा मेरी बात। पहली बात तो आप x प्लस वाई ये मिला के आप 16 करना चाहते हैं तो y की वैल्यू आप 15 भी रख सकते हैं, x की वैल्यू आप 1 भी रख सकते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। Y की वैल्यू आप 14 रख सकते थे, लेकिन अगर रखेंगे तो x की वैल्यू 2 आ जाएगी। 14 और 2 में 2 कॉमन हो जा रहा है, हमें कॉमन नहीं चाहिए। बात आई समझ में? तो अब मैं अगर इसको 13 रखूं तो डेफिनेटली फिर ये 3 होगा, 12 रख नहीं सकता, 11 रख सकता हूं, 11 रखूंगा, ठीक है, तो ये वाला हो जाएगा 5 के, और 10 और 6 तो रख नहीं सकता, 9 रख दूं, 9 और 7 रख दूं मैं, 9 और 7 ये 16 कर देगा, 8 नहीं रख सकता, फिर 7 रखूंगा तो 9 ही होगा, क्यों भाई? तो आप समझ रहे हो, इतने जोड़े तो मेरे पास <coughs> ऐसे मिल रहे हैं, ठीक है, एक जोड़ा यहाँ पे, एक जोड़ा यहाँ पे, एक जोड़ा यहाँ पे, एक जोड़ा यहाँ पे। लेकिन मेरे भाई एक बात मुझे बताओ, अब मैं अगर x की वैल्यू 15 रखूं तो y की वैल्यू 1 रख सकता हूं, x की वैल्यू 13 रखूं तो y की वैल्यू 3, x की वैल्यू 11 तो y की वैल्यू 5, x की वैल्यू 9 तो y की वैल्यू 7। यानी कि मैं एक बार और भी तो ये चीज रिपीट कर सकता हूं, जितनी बार आया है, जितना नंबर आया है गुणा 2 कर दो उसको, उतने ही बार जोड़े बन सकते हैं। मतलब 1 2 3 4 4 दूना 8, कुल मिला के 8 जोड़े बन सकते हैं। तो अगर यहाँ पे ऑप्शन होता <coughs> तो 8 मेरे सवाल का उत्तर होता, ठीक है। नेक्स्ट, अगला, एक पाठशाला के 391 छात्र और दो सौ, तीन सौ तेईस छात्र को बड़ी से बड़ी वर्गों में विभाजित किया जाता है। प्रत्येक वर्ग के छात्रों की संख्या प्रत्येक कक्षा के छात्रों की संख्या बराबर हो, तो कुल कितने वर्ग हैं? अच्छा सवाल है ये, आप जरा देखो ध्यान से। कह रहा भाई ऐसा है कि एक पाठशाला के तीन सौ इक्यानवे छात्रों और तीन सौ तेईस छात्राओं को बड़ी से बड़ी वर्गों की संख्या में विभाजित किया जाता है। बड़ी से बड़ी वर्ग संख्या में विभाजित किया जाता है। प्रत्येक वर्ग के छात्रों की संख्या प्रत्येक वर्ग के छात्राओं की संख्या के बराबर है। आप बात समझिए, मतलब जितने एक में स्टूडेंट हैं उतने दूसरे वाले में भी स्टूडेंट है, चाहे वो छात्र है चाहे वो छात्रा है, दोनों बराबर। मतलब यह है कि एक ही पैमाना उठाया गया है, उसी से छात्र को भी नाप दिया गया है, उसी से छात्राओं को भी नाप दिया गया, और दोनों के दोनों इक्वली मैनेज्ड हो गए हैं। आई बात समझ में? तो आपसे पूछ रहा कुल वर्ग कितने हैं, तो मेरे दोस्त आप ये बताओ पहले वो पैमाना क्या है जिस पैमाने से आप नाप रहे हो, और ना ही इसके बाद कोई छात्र बच रहा है ना ही कोई छात्रा बच रही है। तो आप समझेंगे सर ये तो इसी में मौजूद होगा पैमाना, और इसी में अगर मौजूद है तो वो बड़ा से बड़ा नंबर कौन सा है, और बड़ा से बड़ा नंबर आएगा तो मेरे भाई वो उसको हम कहते हैं एचसीएफ। इसका मतलब इन दोनों का एचसीएफ निकालना। तो two three three nine one three two three, आप इन दोनों को क्या करोगे मेरे दोस्त, डिफरेंस में लोगे तो तेईस में से ग्यारह में से तीन गया आठ हो जाएगा, यहाँ बचा आठ के, यहाँ छह हो जाएगा, सिक्सटी एट। तो क्या सिक्सटी एट मेरे सवाल का आंसर है? मतलब सिक्सटी एट का एचसीएफ है, तो आप देख रहे हो कि ये सिक्सटी एट इवन नंबर है और ये दोनों ऑड नंबर है, तो इवन नंबर ऑड नंबर का एचसीएफ कहाँ से होगा? तो इसका मतलब यहाँ से आप क्या करो, वो इवन नंबर निकालो। तो दो से अगर आ, काटूंगा तो दो तीन छह, <coughs> चार से भी काटो तो चार एक कम चार हुआ, और चार एक कम चार, चार सत्ते अट्ठाईस, सत्रह गुणा चार। अब सिंपल सी बात है कि भाई अगर ये चार है ये सत्रह, तो सत्रह मेरे सवाल का उत्तर है, यानी सत्रह ही वो पैमाना है जिससे मैं सभी को नाप रहा हूं। सत्रह से मैं इस तीन सौ इक्यानवे को भी माप रहा हूं और कोई स्टूडेंट नहीं बच रहा है, और प्लस सर तीन सौ तेईस को भी मैं इसी से माप रहा हूं सत्रह से, और कोई स्टूडेंट नहीं बच रहा है। तो इन दोनों को जोड़ देना, सत्रह से काटोगे सत्रह दूना चौंतीस होगा और सत्रह तिया इक्यावन होगा, प्लस सत्रह इक्कम सत्रह हुआ और सत्रह आठ एक सौ तैंतीस, सत्रह इक्कम सत्रह हुआ, पंद्रह हुआ, सत्रह नौ एक सौ तिरपन, ठीक है भाई, नाइन भर जाएगा, तैंतीस नहीं नाइन भर जाएगा, तो नौ तीन बारह के दो हुआ, यहाँ दो दो चार हुआ। कुल मिला के मेरे दोस्त बयालीस ऐसे वर्ग हैं जिनमें सभी के सभी छात्र और छात्राएं आई मीन आ जाएंगी। क्या हजार को एस क्या हजार को ऐसे दो भागों में विभक्त किया जा सकता है जिनका मासा पंद्रह है? क्या हजार को ऐसे दो भागों में विभक्त किया जा सकता है? आप बताओ, क्या हजार को मैं दो भागों में विभक्त कर सकता हूं जिनका एचसीएफ पंद्रह होगा? तो मेरे दोस्तों क्या मैं कर सकता हूं? तो आप मुझे ये बताओ कि अगर मैं एक को मैं ढाई सौ लिखता हूं तो एक को मैं सात सौ पचास लिखूंगा। इसमें तो पंद्रह मिल जाएगा, लेकिन क्या इसमें पंद्रह मिलेगा? बड़ा सवाल है, मिलेगा नहीं मिलेगा? आप सोच रहे हैं कि अगर मैं इसमें भी तीन रखूं, इसमें भी तीन रखना चाहूं तो मैं क्या करूंगा? तो मेरे दोस्त एक बात जरा ध्यान से मेरे सुनना, पंद्रह का पहाड़ा पढ़ो और ये देखो सौ के आसपास कोई नंबर मिल रहा है दोनों को जोड़ने पे। तो एक बात हमेशा क्लियर कर लेना कि अगर एच सी एफ पंद्रह होगा, एच सी एफ पंद्रह होगा तो याद रखना एच एक्स प्लस वाई सर ये बराबर हजार के होगा, है ना, ये बराबर हजार के होगा। आप यहाँ पे बहुत सारी चीजें लगाए होंगे, समझ नहीं पाएंगे। तो अगर मैं पूछूं x प्लस वाई क्या होगा तो डेफिनेटली ये जो हजार है ना मेरे दोस्त, ये पंद्रह से डिवाइड होना ही चाहिए, पंद्रह से डिवाइड होना ही चाहिए। क्यों? क्योंकि मेरे दोस्तों चाहे वो गुणा हो, चाहे वो भाग हो, चाहे सॉरी चाहे वो गुणा हो, चाहे वो सब्ट्रैक्शन हो, चाहे वो एडिशन हो, हर हाल में उनका एचसीएफ उनके साथ मौजूद होता है। सिर्फ डिवीजन में एचसीएफ हटता है, बाकी और कहीं एचसीएफ नहीं हटता। तो अगर पंद्रह इनका एचसीएफ हो सकता है तो इस एडिशन में भी पंद्रह होना चाहिए। और क्या पंद्रह हजार को काट देगा? डेफिनेटली नॉट, नहीं काट पाएगा। तो इस सवाल का उत्तर है बड़ा सा नहीं। क्या भाई, बड़ा सा नहीं है ना। नेक्स्ट, सिद्ध करें कि संख्याएं बाईस सौ पांच और अड़तालीस सौ बासठ परस्पर अभाज्य है। भाई कह रहा है ये आ, सिद्ध ये हमें ये करना है कि ये दोनों प्राइम है। तो अगर प्राइम है तो मैं ये बोल सकता हूं कि भाई सबसे पहले इनका हम डिफरेंस ले लेते हैं, और डिफरेंस लेंगे तो ये समझेंगे कि इनके पास कुछ H C F H C F है या नहीं है। ठीक है, एक तो चीज ये है। ठीक है, तो आप जरा देखो परस्पर अभाज्य है, परस्पर अभाज्य है कि परस्पर को प्राइम है, मतलब ये कह रहा है अभाज्य है। तो मेरे दोस्त ये तो अभाज्य है नहीं, हो सकता है परस्पर अभाज्य का मतलब को प्राइम पूछा हो। ठीक है, मुझे यही लग रहा है को प्राइम मतलब कह रहा है इन दोनों में कुछ कॉमन नहीं है। ठीक है, ये सवाल हो सकता है, को प्राइम हो सकता है, प्राइम नहीं को प्राइम होगा, क्योंकि ये दोनों अभाज्य तो नहीं दिख रहा। क्यों? क्योंकि इसमें पांच है तो कई सारे ढेर सारे मल्टीपल बन जाएंगे, डेफिनेटली बन जाएंगे। को प्राइम का मतलब ये कि इन दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है। तो हम एक काम करते हैं, बहुत अच्छा सा तरीका बनाते हैं। मैं देखता हूं क्या ये तीन से कट रहा है, तो ये तीन से कट रहा है, नौ से भी कट रहा है, क्या ये तीन से कट रहा है? तो आठ चार बारह, भाई तीन से कट गया, छह दो आठ, तो बारह आठ कितना होता है भाई, बारह आठ होता है बीस, और बारह आठ जैसे ही बीस हुआ ये तीन से नहीं कटेगा, नौ से नहीं कटेगा। डन है भाई, चलो तीन से नहीं कटा, आप ये कह सकते हैं कि सर ये पांच से कट रहा है, ये पांच से नहीं कट रहा है। आप ये भी कह सकते हैं कि नौ से भी कट रहा है। तो एक काम करो, काट पीट के देख, देखना शुरू करो। नौ से काटोगे तो नौ दूना अट्ठारह, चार बचेगा, और नौ दूना अट्ठारह, नौ पच्चीस पैंतालीस के बचेगा। ठीक है जी, तो ये हो गया। पांच से काटोगे इसको तो आप पांच से काटो, पांच चौका बीस, ठीक है, और पांच पच्चीस पच्चीस पैंतालीस। वही काम भाई, देखो इसमें सिर्फ और सिर्फ नौ और पांच के मल्टीपल है, सिर्फ नौ और पांच के मल्टीपल है, बाकी और कुछ नहीं है। तो आप सीधी सीधी देखो, क्या ये पांच से डिवाइड है? नहीं। क्या ये नौ से डिवाइड है? नहीं। तो अगर पांच नौ दोनों से डिवाइड नहीं है तो इसका मतलब ये है कि ये सेपरेट अलग अलग को प्राइम नंबर है। भाई को प्राइम नंबर का डेफिनेशन क्या होता है? भाई को प्राइम नंबर का डेफिनेशन ये होता है कि जिनका एचसीएफ जिनका एचसीएफ एक हो वो नंबर को प्राइम होते हैं, और डेफिनेटली इन दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है तो एचसीएफ क्या होगा? एक ही होगा। ठीक है, नेक्स्ट कह रहा है कि बारह सौ चौरानवे में से कौन सी संख्या छोटी से छोटी संख्या घटाई जाए ताकि नौ ग्यारह तेरह से भाग देने पर प्रत्येक दशा में छह शेष बचे, प्रत्येक दशा में छह शेष बचाना है। ठीक है, अच्छा सवाल ये। कह रहा है कि कौन सी छोटी से छोटी संख्या घटाई जानी चाहिए। ठीक है, तो अब मेरी बात जरा ध्यान से सुनिए, आपको सबसे पहले इन्हीं संख्याओं का एलसीएम निकालना होता है, वो बारह सौ चौरानवे आपको टच ही नहीं करना है, आपको इसका एलसीएम निकालना है। तो आप देख रहे हो तेरह नवा एक सौ सत्रह गुणा ग्यारह, तो सात सात और एक आठ, एक एक दो और एक, ये हो गया भाई साहब बारह सौ सतासी के। किसके हो गया? बारह सौ सतासी के। ठीक है, तो आप ये समझ रहे हैं ना बात कि बारह सौ चौरानवे में से मैं कितना घटाऊं कि बारह सौ सतासी हो जाए। तो तीन यहां है मेरे दोस्त, चार यहां है, कुल मिला के सेवन ही घटा लो, आपके सवाल का उत्तर आ जाएगा। सेवन घटा लेंगे तो हर कंडीशन में छह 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 शेष बचेगा। बात आई समझ में?